नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the pharma medicine में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको Azithromycin से जुड़ी सारी जानकारी देंगे, इस tablet का भी रिव्यू करेंगे और इससे रिलेटेड सारी जानकारी हम आपको अपने यूट्यूब चैनल पर देंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, Azithromycin tablets जो है वो एक तरीके का एंटीबायोटिक्स है जो कि संक्रमण और बैक्टीरियल संक्रमण को रोकने के लिए उपयोग की जाती है। दोस्तों, इसके स्ट्रेंथ के ऊपर बात करते हैं तो एडल्ट्स में इसकी दो स्ट्रेंथ में आती है। पहली स्ट्रेंथ जो होती है वो टू टू फिफ्टी एम जी में आती है, दो सौ पचास एम जी में आती है, और दूसरी स्ट्रेंथ जो होती है वो फाइव हंड्रेड एम जी में आती है। अगर हम चाइल्ड्स में देखते हैं या बच्चों में देखते हैं तो ये भी दो स्ट्रेंथ में ही आती है, एक तो होती है हंड्रेड एम जी में और टू हंड्रेड एम जी में बच्चों में इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके इंडिकेशंस के ऊपर बात करते हैं कि Azithromycin का इंडिकेशंस कहाँ कहाँ पे उपयोग किया जाता है। तो आपको कान में किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हुआ है तो वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। निमोनिया के केस में इसका उपयोग किया जाता है। ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है तो वहाँ इसका उपयोग किया जाता है। सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ में Azithromycin का उपयोग किया जाता है। सीओपीडी में इसका उपयोग किया जाता है। नाक में फुंसी हुई है तो इसका उपयोग किया जाता है। बैक्टीरियल संक्रमण में इसका उपयोग किया जाता है। गले में किसी तरीके का इन्फेक्शन हुआ है या गले में सूजन है, गले में चुभन टाइप की है, गला बैठा हुआ है, तो किसी भी तरीके की जो गले में प्रॉब्लम है तो इसका उपयोग किया जाता है। आपको साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम है तो यहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ अगर हुआ है तो वहाँ पे भी इसका उपयोग किया जाता है। गर्भावस्था में अगर सफ़ेद तरीके का पानी आता है, सफ़ेद डिस्चार्ज होते हैं, वाइट डिस्चार्ज जिसको हम लोग बोलते हैं, तो वहाँ पे भी Azithromycin का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसके डोजिंग के ऊपर आते हैं तो Azicip 500 में तीन टैबलेट्स हैं, तो इसका मतलब है कि आपको तीन दिन उपयोग करना है। और कुछ ऐसी टैबलेट्स आती हैं जहाँ पे आपको फाइव डेज़ के लिए भी आती हैं, तो डॉक्टर आपको ये ओडी डोज में देता है, 500 आपको दिन में एक बार लेना है तीन दिन के लिए, और जो दूसरी फाइव टैबलेट्स आती हैं वो पाँच दिन के लिए उपयोग की जाती हैं। लेकिन कुछ ऐसे डॉक्टर्स होते हैं जो आपको इसको दो बार भी लिख सकते हैं, तो ये अलग-अलग प्रैक्टिस के हिसाब से डॉक्टर्स जो है आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। दिन में दो बार भी कर सकते हैं, एक बार भी कर सकते हैं, लेकिन जो जनरली इसकी डोजिंग है 500 हंड्रेड एम जी आप लेते हैं तो ओडी डोज में ही इसको आप उपयोग करिए, मतलब दिन में एक ही बार इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, तीन tablet की कॉस्टिंग अगर हम लोग देखते हैं तो सेवेंटी नाइन रुपये के करीब में आपकी ये कॉस्टिंग है, जिसमें आपको तीन टैबलेट्स लिखा है, जिसमें लिखा है M R P form three tablets including all all of taxes. तो ये सेवेंटी नाइन रुपये के में है, तो आपको तीन tablet जो है वो सेवेंटी नाइन रुपये की मिलती है। दोस्तों, Azithromycin किन बैक्टीरियाज की, की ग्रोथ को रोकता है, तो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स है। इसका कई इफ़ेक्ट्स जो है बॉडी में और विभिन्न तरीके के बैक्टीरियाज को रोकता है। लेकिन इसमें से सबसे ज़्यादा जो है वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरियाज को किल करते हैं। लेस चांसेस में आपको ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियाज को ये किल करता है। तो दोनों तरीके के ये बैक्टीरियाज को किल करते हैं, gram positive and gram negative दोनों तरीके के बैक्टीरिया को किल करके बॉडी में इन्फेक्शन या बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देता है। दोस्तों, ये बैक्टीरिया के प्रोटीन को बनने नहीं देता। जिन लोग हम लोग बोलते हैं प्रोटीन अगर बैक्टीरिया में नहीं बनेंगे तो बैक्टीरिया की ग्रोथ जो होगी वो नहीं होगी। तो वहाँ पे अगर आपको Azithromycin उपयोग करते हैं तो वहाँ पे बैक्टीरिया की जो भी ग्रोथ है, जो भी संक्रमण बॉडी में है, तो वहाँ पे रुक जाएगा, बढ़ेगा नहीं। और धीरे धीरे Azithromycin की उपयोग करते हैं तो वहाँ पे बैक्टीरिया की ग्रोथ ख़त्म कर देगा और आपको कोई प्रॉब्लम ऐसी हुई है तो उसको रोक के ये काम करेगा। दोस्तों इसके दोस्तों इस tablet के साइड इफ़ेक्ट्स की बात करते हैं तो इसमें हेडेक्स, डायरिया, वोमिटिंग्स और आपको चक्कर आना, पेट में दर्द, ये सारी जो हैं वो माइल्ड साइड इफ़ेक्ट्स इस दवा के साथ में देखे जाते हैं। अगर आप इसका उपयोग करना बंद कर देते हैं तो वो नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं वो दूर हो जाते हैं। दोस्तों कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस होते हैं जैसे प्रेगनेंसी में भी Azithromycin का उपयोग किया जाता है। अगर महिलाएं जो ब्रेस्ट फीडिंग करती हैं उसके लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। कुछ पेशेंट्स को अगर अदर कॉम्प्लिकेशंस है तो वहाँ पे आप डॉक्टर के रिकमेंडेशंस के हिसाब से आप इसका उपयोग करिए। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करें। Thank you so much and subscribe our YouTube channel.